एक नॉर्मल सा इंसान अपने बाथरूम में जाता है और तुरंत उसकी मौत हो जाती है। पुलिस की रिपोर्ट में भी यह पता चला कि उन्होंने खुद की जान ली है। कुछ ऐसी कहानियाँ होती है जो पूरी धरती के लिए हमेशा के लिए एक रहस्य बनकर रह जाती है। गौरव तिवारी इंडिया के सबसे वेल रिस्पेक्टेड पर्सन में से एक थे, जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी मौत के बाद के रहस्य को जानने में लगा दिया। उनके मृत्यु खुद एक राज बनकर रह गई। गौरव तिवारी एक इंडियन पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर थे और इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के फाउंडर भी थे। उनका जन्म 1986 में पटना में हुआ था। एक नॉर्मल सी ज़िंदगी बिताने के बाद वो 21 साल की उम्र में ही अमेरिका चले गए एविएशन की पढ़ाई करने के लिए। लेकिन वहाँ जाकर उनको पैरानॉर्मल चीज़ों में रुचि बढ़ गई। उन्होंने अमेरिका में कई पैरानॉर्मल ग्रुप्स के साथ जाकर काम नज़दीक से देखा और धीरे धीरे वो आखिरकार एक पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर बनने का फैसला कर लिए और उनका इंटरेस्ट जगह था एक रूम के चलते, जिसमें वो रेंट पर रहा करते थे। फ्लोरिडा अमेरिका में, फ्लोरिडा के जिस रूम पर वो रहा करते थे, उसमें रात में अजीब से साउंड्स आया करती थी और चीज़ें अपने आप हिलने लगती थी। बहुत सी अजीब चीज़ों को उसने अपने रूम में ऑब्जर्व किया। उन्होंने आस पड़ोस से ये पता लगाने की कोशिश की कि उस रूम में आखिर क्या हुआ था। तो उन्हें ये पता चला कि आस पड़ोस में भी ये बात फैली हुई है कि उस रूम में एक छोटी सी बच्ची की आत्मा मौजूद है और उन्हें इन चीज़ों का पर्सनल आभास भी होने लगा। फिर उन्होंने ये देखा कि कई लोग अपनी पूरी ज़िंदगी इस फील्ड को डेडिकेट कर देते हैं और ये फील्ड ऐसा भी नहीं है कि कोई मिलियंस ऑफ डॉलर्स की अर्निंग आराम से कर सकता है, लेकिन फिर भी जिज्ञासा किसी भी मटेरियलिस्टिक चीज़ से ज़्यादा बड़ी होती है। उन्होंने इन चीज़ों पे स्टडी किया, इसकी डिटेल्ड पढ़ाई की। पैरानॉर्मल चीज़ों पर रिसर्च कर पैसे कमाना ये एक एक्चुअल करियर होता है। और इस फील्ड में सबसे फेमस जो इंसान है वो थे कपल एड और लोरेन वेन, जो कि पूरी दुनिया के सबसे बड़े वेल नॉन पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स थे। गौरव तिवारी अपने पूरे करियर में 6000 से भी ज़्यादा हॉन्टेड हाउसेस का अध्ययन कर चुके थे। भानगढ़, कुलधरा, मुकेश मिल्स उन हॉन्टेड जगहों में से एक है जहां पर गौरव ने अध्ययन किया था। क्या आपको पता है कि बहुत सारे कंट्रीज़ में पैरानॉर्मल हेल्पलाइन नंबर होती है? जैसे हर इमरजेंसी में आप अलग अलग डिपार्टमेंट्स को कॉल कर सकते हो, वैसे ही पैरानॉर्मल सिचुएशन में आप पैरानॉर्मल हेल्पलाइन को कॉल कर सकते हो। और गौरव जब इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी जब बनाए थे, तब इनका भी मकसद यही था कि जो लोग स्पिरिचुअल दुनिया की निगेटिव साइड से जूझ रहे हैं, उनकी हेल्प हो सके, क्योंकि ऐसे अजीब से प्रॉब्लम से जूझ रहे लोग या फिर सोसाइटी या रिलेटिव्स को बताएँगे तो वो उनको पागल कहेंगे। हालाँकि केस मेंटल डिस्टरबेंस का भी हो सकता है, लेकिन अगर हेल्पलाइन नंबर हो तो एटलीस्ट सच तो पता लगे कि कुछ पैरानॉर्मल है या एक मेडिकल मेंटल इम्बैलेंस। तो जो पैरानॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस या सोसाइटीज़ होती है वो ऐसे ही काम करती है। पता लगाना कि एक्चुअल में ईएमएफ मीटर में हलचल हो रही है या फिर उस इंसान के मन का एक वहम है, बल्कि इन सोसाइटीज़ का काम होता है सच का पता करना। एड और लोरेन वारेन के लाइफ में एक ऐसा केस आया जिसमें डेविल पोजीशन का केस एक एक्चुअल कंट्री कोर्ट में गया। ये वर्ल्ड का पहला केस था जो कि एक्चुअली में डेमोनिक पोजीशन पर आधारित था। गौरव तिवारी की खास बात ये थी कि वो जो भी काम करते थे उसको हमेशा विज्ञान के आधार पर किया करते थे। वो हमेशा साइंस को अपने ध्यान में रखते हुए प्रोजेक्ट्स को करते थे। वो हर एक रीडिंग को एज ए प्रूफ रखा करते थे ताकि अगर कोर्ट में कोई बात चली गई तो कोर्ट के सामने भी इन चीज़ों को प्रेजेंट कर सके, क्योंकि कोर्ट सिर्फ प्रूफ को मानता है, बातों को नहीं। अगर किसी जगह पर एक्चुअली में अनयूजुअल एक्टिविटी होती थी तो वो उस जगह को पूरी दुनिया के सामने लाते थे। और अगर किसी जगह पर अफवाह फैली है कि यहाँ पर कोई एनर्जी या फिर घोस्टली प्रेजेंट नहीं है तो वो उसे भी क्लियर कर देते थे कि ये सिर्फ एक अफवाह है, यहाँ पर कोई भी एनर्जी या घोस्टली प्रेजेंट नहीं है। Gaurav Tiwari one of the most educated, respected और फियरलेस इंसान थे, जो कि अभी इस दुनिया में नहीं है। पहले बहुत सारे यूनिक शोज आया करते थे, जैसे कि फियर फाइल्स, भूत आया, और इन सब शोज में गौरव तिवारी अपेयर हुए हैं। इनकी लाइफ से जुड़ी जो सबसे बड़ी घटना है वो है इनकी मौत, 7 जुलाई 2016। बत्तीस साल के गौरव तिवारी इसी दिन एक रहस्यमयी तरीके से इस दुनिया को छोड़कर चले गए। 6 जुलाई 2016 को वो रात को अपने घर आते हैं। एक नॉर्मल वर्क डे के बाद वो रोज की तरह घर आते हैं और फिर सो जाते हैं। फिर अगले दिन 7 जुलाई को वो सुबह 8 बजे उठते हैं और नाश्ता करते हैं। रोज की तरह उसके बाद गौरव अपने लैपटॉप को ओपन करते हैं और मेल्स चेक करते हैं। कई मेल्स को सेंड भी करते हैं और उस दिन उनके मेल्स में बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ भी पड़ी हुई थी, जैसे कि उनकी एक तस्वीर एक बड़े मैगजीन के फ्रंट कवर में आने वाली है और इस बात से गौरव काफ़ी खुश थे। फिर सुबह 11 बजे वो बाथरूम के अंदर जाते हैं और थोड़ी देर बाद बाथरूम से कुछ गिरने की आवाज़ आती है। फिर गौरव का नाम पुकारने पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है। गौरव की माँ, उनके पापा और उनकी वाइफ तीनों बाथरूम की तरफ भागी भागी आती है और बाथरूम का दरवाज़ा तोड़ देते हैं। अंदर फर्श पे गौरव लेटे हुए मिलते हैं। तुरंत एंबुलेंस को बुलाया जाता है और उनके गले पर एक काला निशान सब लोग देखते हैं। उनको हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। उनको हॉस्पिटल में लाते ही डॉक्टर उनको डेड डिक्लेयर कर देते हैं।
एक कम्प्लीटली नॉर्मल सी सिचुएशन एकदम से ऐसी सिचुएशन में बदल जाती है जिसके बारे में दूर दूर तक किसी ने नहीं सोचा था। एक नॉर्मल सा इंसान अपने बाथरूम में जाता है और तुरंत उसकी मौत हो जाती है। यहाँ पर एक बात है जो आपको बहुत ही ज़्यादा अजीब लगेगी। गौरव के मौत के कुछ हफ्ते पहले से ही वो अपनी वाइफ को कहा करते थे कि एक निगेटिव फोर्स उनके पीछे है और उन्हें परेशान कर रही है, लेकिन हर किसी ने इस बात को सुनकर इग्नोर कर दिया। सबको लगा कि ये काम के चलते स्ट्रेस में है, इसलिए ये ऐसी बातें कर रहे हैं। पुलिस की रिपोर्ट में भी यह पता चला कि उन्होंने खुद की जान ली है। उनके मौत के बाद सोशल मीडिया में ऐसी बातें फैलने लगी कि उनकी मौत किसी आत्मा के चलते हुई है, लेकिन दिल्ली पुलिस ने इस बात को कंफर्म कर दिया कि उन्होंने खुद की जान ली है और ये बताया कि उनके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स फिक्स्ड नहीं थे और उनकी आमदनी बहुत कम हो रही थी और शायद इसलिए उन्होंने ऐसा किया होगा। लेकिन आम जनता और गौरव तिवारी के चाहने वालों को ये बातें हजम नहीं हुई। अब अथॉरिटीज़ और पुलिस तो अपना काम कर रही थी और उस तरीके में भूत प्रेत पर बिलीव करके रिपोर्ट नहीं लिखा जाता। ऑफिशियल स्टेटमेंट क्या था पुलिस का, वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आज के समय में भी बहुत लोग ये मानते हैं कि उस दिन का कोई भी डाटा सेंस नहीं बनता है। गौरव की माली हालत यानी फाइनेंशियली हालत उतनी भी ख़राब नहीं थी, ना ही उनकी घरेलू हालत इतनी ख़राब थी, और यही वो मिस्ट्री है जिनका आंसर उनके चाहने वालों को आज तक नहीं मिला। गौरव तिवारी साइंस के उस लॉ को मानते थे जो कि ये कहती है कि एनर्जी कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होती, वो सिर्फ अपना रूप बदलती है। हमारे दुनिया में बहुत लोग ये मानते हैं कि जो लोग अनपढ़ होते हैं, जैसे गांव देहात के लोग, वो इन सब चीज़ों को ज़्यादा मानते हैं और शहर के लोग कम मानते हैं। इसका एक रीज़न, एक एक्सप्लेनेशन ये भी हो सकता है कि जिस जगह इलेक्ट्रिकल इंटरफेरेंस कम होती हो, जैसे गांव वाले उन एरियाज़ में ये एनर्जी ज़्यादा मात्रा में हो। क्या आपको पता है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट हो या ऐसी कोई भी बड़ी रिपोर्ट्स, इसका जो सर्वे करती है, जो एजेंसी ऑर्गेनाइज करती है, उसका नाम गैलप है। गैलप पूरे देश भर में पोल करती है। उन्होंने एक सर्वे किया था और उन्हें ये पता चला कि अमेरिका में 33% लोग घोस्ट और आफ्टर लाइफ पर बिलीव करते हैं और इंडिया में अगर ये सर्वे किया जाए तो मोस्ट प्रोबेबली 33% से तो ज़्यादा ही ऊपर रहेगा। ऐसा कई बार हो चुका है। दुनिया में जब इंसान अपनी खून पसीने की कमाई से घर लेता है, पर स्पिरिट्स या निगेटिव फोर्स के चलते उस घर को छोड़कर या फिर किसी नॉन बिलीवर को बेचकर फैमिलीज उन घरों को छोड़कर चली जाती है। इंसान की सेंसेस की बातें करें तो एक बहुत ही मिस्टीरियस सी सेंस की ताकत होती है, जिसे कहते हैं द गट फीलिंग, जिसमें इंसान के किसी भी थॉट का लॉजिक नहीं होता, लेकिन बहुत बार ये गट फीलिंग इंसान की जान भी बचाई है।
जैसे अगर आप कोई नए इंसान से मिलते हैं और आपको अचानक से फील होने लगा कि ये इंसान सही नहीं है, तो ये बात आपको आपका ब्रेन सेंस नहीं कर रहा है, क्योंकि ब्रेन के पास उस इंसान का कोई भी पास्ट रिकॉर्ड नहीं है जिससे कि वो किसी इंसान को जज कर सके। लेकिन आपके अंदर की वो फीलिंग, वो गट फीलिंग आपको तुरंत फील करा देती है किसी के भी बारे में इस फीलिंग की स्रोत क्या है, कैसे हम इस दुनिया और इस यूनिवर्स से कनेक्टेड हैं। यही सबसे बड़ी मिस्ट्रीज में से एक है। गौरव सर ने ऑस्ट्रेलिया के कई रियलिटी शोज में भी काम किया है और बहुत सारे रिकॉर्डिंग्स को भी स्टोर किया है। और उन्होंने ये भी कहा था कि जो ह्यूमन कॉन्शियसनेस है वो फिजिकल डेथ को सर्वाइव कर सकती है। गौरव सर ने ये भी कहा था कि अगर कोई प्रेत आत्माओं की एग्जिस्टेंस को प्रूफ नहीं कर पा रहा है तो इसके अपोजिट साइंस यानी विज्ञान भी ये प्रूफ नहीं कर सकती है कि सुपर नेचुरल चीज़ें नहीं होती है। दुनिया भर के पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स ये मानते हैं और इनफैक्ट क्वांटम मैकेनिक्स में भी ये पता चला है कि इस दुनिया में जो भी मौजूद है वो दिखती तो सॉलिड है, लेकिन on a basic level everything is energy. तो अगर दुनिया की रियलिटी यही है तो इतना सिंपल हम क्यों मान बैठे हैं? इस दुनिया को एक सेल में प्राण यानी लाइफ एनर्जी कैसे उत्पन्न होती है, सोल का एग्जैक्ट स्रोत क्या है, ये भी अभी तक विज्ञान को नहीं पता चला है। हम जब सोते हैं तो हमारे माइंड में क्या चल रहा होता है, इसका भी आंसर अभी पूरी तरह से विज्ञान नहीं दे पाई है। तो हमें अपना माइंड थोड़ा सा ओपन करके इस दुनिया को देखना चाहिए, ना कि बंद दिमाग से। क्योंकि जो मेढक ज़िंदगी भर कुएं में रहा है उसको तो यही पता है कि कुआं ही सबसे बड़ा है, कुएं से बड़ा और कुछ भी नहीं है। लेकिन वो अगर समुद्र को देख ले तो उसकी पुरानी लिमिटेड बिलीव टूट जाएगी पूरी तरह से। तो ऐसे ही हमें भी सोचते रहना चाहिए इस अजीब से दुनिया के बारे में। आई होप आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं फिर एक और नई दिल दहला देने वाली स्टोरी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।